तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 12th class के उर्दू का चैप्टर नंबर 14 पढ़ने वाले हैं। नाम है Kheti. 14 यानी कि 14वां चैप्टर है। है ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा छोटा, इम्पॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग। छोटा है ये चैप्टर जो है ना, याद रखिएगा, नज़्म यानी कि कविता है और ज़्यादा लंबा नहीं है। दस पंद्रह, दस पंद्रह नहीं, दस बारह लाइन का ये नज़्म है और कम लफ्ज़ों का यूज़ किया गया है। इस चैप्टर के जो राइटर हैं, इस नज़्म के जो नज़्म निगार हैं, लिखने वाले amiq hanfi, इस नज़्म को भले ही कम शब्दों में लिखे हैं, कम लफ्ज़ों में लिखे हैं, लेकिन अपने जज्बात और एहसासात को खुलकर बयान कर दिए हैं। कम लफ्ज़ों में अपने बात को इस तरह रखे हैं ना कि उससे बहुत कुछ ज़ाहिर हो जा रहा है। कम शब्दों का यूज़ करके बहुत कुछ कह दिए हैं, ठीक है ना। तो इस नज़्म को हम लोग पढ़ेंगे, प्रत्येक लाइन को पढ़कर उसका अर्थ बताऊंगी। खेती से आप लोगों को लग रहा होगा कि इसमें खेती टाइप का कुछ बात किया गया होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। खेती से थोड़ा बहुत रिलेटेड है, लेकिन हाँ, इससे जो नया नज़रिया निकलता है ना, वो ज़ाहिर किए हैं। मतलब जो नज़्म निगार होता है, किसी भी टॉपिक के ऊपर अगर नज़्म लिखता है ना, तो उसके बारे में कुछ नया ढूंढता है, यूनिक ढूंढता है। अगर गुलाब के फूल के बारे में लिखना है तो गुलाब में वो कुछ नया देखेगा कि हाँ, इसमें क्या नई चीज़ है, क्या यूनिक बात है कि हम रखें, उस पर नज़्म लिखें। उसी तरह खेती तो सभी लोग जानते हैं कि हाँ, इंसान खेती करता है, फसल को बोता है, उगाता है, फिर काट लेता है, लेकिन इसमें नई बात क्या है। खेती में amiq hanfi नई बात देखे, नई विचारधारा इनके दिमाग में आई। और ताज्जुब की बात यह है ना कि ये विचारधारा, ये सोच और विचार इनके दिमाग में कई साल पहले आई थी, बहुत साल पहले। 1928 में इनकी पैदाइश हुई थी, वही 14-15 साल की उम्र में शेर व शायरी करना स्टार्ट कर दिए होंगे। तो सोचिए, इतना साल पहले इनका दिमाग अभी के ज़माने की तरह चलता था। जिस तरह अभी के लोग जो सोचते हैं, जिस तरह टेक्निक यूज़ कर रहे हैं, सोच और विचार कर रहे हैं, जिस तरह फास्ट दिमाग चल रहा है अभी के ज़माने के लोगों की, उस तरह का दिमाग इनका पहले चलता था, बहुत साल पहले। तो ये खेती में नई चीज़ देखे और उसी नए विचारधारा के साथ इन्होंने नज़्म लिखा, जिसको मैं पढ़कर बताऊंगी। लेकिन सबसे पहले amiq hanfi के बारे में समझ लेते हैं, क्योंकि आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है, ठीक है। इनका जो रियल नेम है वो है अब्दुल अजीज़ हनफी। भले ही ये ना, ये फेमस हुए amiq hanfi के नाम से, लेकिन इनका रियल नेम क्या है, अब्दुल अजीज़ हनफी। पैदाइश की बात कर लें तो पैदाइश हुई थी 1928 ईस्वी में एमपी यानी कि मध्य प्रदेश के ज़िला इंदौर के मियो छावनी में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन इस बार पूछा गया था 12th class के बोर्ड एग्जाम में कि amiq hanfi की पैदाइश कहाँ हुई। ऑप्शन में दिया था मियो छावनी, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। 1928 ईस्वी में मध्य प्रदेश के ज़िला इंदौर के मियो छावनी में amiq hanfi का जन्म हुआ। तारीख़ व सियासत के मज़ामीन में इन्होंने एमए किया था। तारीख़ मतलब हिस्ट्री, सियासत यानी कि पॉलिटिक्स, हिस्ट्री और पॉलिटिक्स में इन्होंने एमए किया। फ़लसफ़ा, मौसीकी और अदबियात में भी इनका खासा दिलचस्पी था। फ़लसफ़ा मतलब फ़िलासफ़ी, मौसीकी मतलब म्यूज़िक और अदबियात यानी कि लिटरेचर। तो ये तीनों आप बोल सकते हैं फ़लसफ़ा, म्यूज़िक यानी कि फ़िलासफ़ी, म्यूज़िक और लिटरेचर में ख़ासा दिलचस्पी थी और तीनों का नॉलेज काफ़ी था इनके पास। ऑल इंडिया रेडियो में स्टेशन डायरेक्टर की हैसियत से ये सुबुकदोश हुए। ऑल इंडिया रेडियो में ये काम करते थे, बहुत सालों तक ये काम किए स्टेशन डायरेक्टर के पोस्ट पर और स्टेशन डायरेक्टर की हैसियत से ही सुबुकदोश हुए, यानी कि रिटायर कर गए हैं वो। ठीक है, पहला मजमुआ इनका है संग पैराहन, मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ देता है। पहला मजमुआ, पहला किताब का नाम क्या है amiq hanfi का? तो संग पैराहन। ठीक है, तवील नज़में भी इन्होंने लिखी। तवील नज़में मतलब बहुत ही लंबी लंबी नज़में, कविताएं, जैसे कि सिंदबाद, शहज़ादा, शबगश्त, सूरतुन नाकूस, ये जब जो ये जितने भी है ना, ये नज़में तवील नज़में हैं amiq hanfi का लिखा हुआ। और इन्होंने तनकीद का भी काम किया है, मतलब तनकीद निगार का भी काम किया है, ये तनकीद निगारी भी करते थे। और इनकी कुछ तनकीदी किताबें भी हैं, जैसे कि शोले के शनाख्त, शेर चीज़ देगरस्त। तनकीद किसे कहते हैं मैं आप लोग को ऑलरेडी बता भी चुकी हूँ, तो इसीलिए तनकीदी किताबें का नाम याद रखिएगा, शोले के शनाख्त और शेर चीज़ देगरस्त, ये इंपॉर्टेंट है, हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे। ये पहला है और ये आप लोगों का दूसरा है, तनकीदी किताबें। और उस्ताद, amiq hanfi के उस्ताद का नाम टीचर, टीचर का नाम है रजब अली ख़ान, इम्पॉर्टेंट है। अभी तक तो क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, लेकिन मुझे लगता है कि इस बार पक्का है कि पूछे। अगर इस बार नहीं पूछे तो अगले, अगला साल ज़रूर पूछेगा, क्योंकि बिहार बोर्ड देखिए नया नया क्वेश्चन उठाता है कभी, और क्वेश्चन जो क्वेश्चन रिपीट होता रहता है उसको तो उठाता ही है, लेकिन कोई नया चीज़ देखता है कि जहाँ पर स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाए तो खखोर कर पूछता है बिहार बोर्ड वाला। ठीक है, तो इसीलिए याद रखना है, amiq hanfi के उस्ताद यानी कि टीचर का नाम था रजब अली खां। ठीक है, और इंतकाल की बात कर लें तो उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में दिल्ली में इनका इंतकाल हो गया। तो ये हो गया amiq hanfi के बारे में सारा डिटेल्स, बस इतना ही डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया था, इतना काफ़ी है, याद रखिएगा। अब चलिए समझते हैं ये Kheti नाम का जो नज़्म है इसमें क्या बताया गया है, क्या यूनिक चीज़ देखे हैं amiq hanfi Kheti नाम के इस नज़्म में, समझ लेते हैं। देखिए लिखे हैं कि वक्त की खेती है हम, वक्त बोता है, उगाता पालता है और बढ़ने के मौक़े भी हमें देता है वक्त। सबको ज़र्रे बनाने की इजाज़त मरहमत करता है और नाचने देता है बाद शुह की मौजों के साथ, झूमने देता है सूरज की किरण की हमदमी में, चांदनी पीकर हमें बदमस्त होता पाके खुश होता है वक्त। हाँ मगर अंजाम कार काट लेता है हमें, हम भला आखिर उसके लुकमे, हम भला आखिर उसकी फसल। देखिए इसमें जो यूनिक चीज़ दिखाई दी ना amiq hanfi को, वो था वक्त। भले ही इस नज़्म का टाइटल Kheti है, लेकिन इस इस नज़्म को लिखने का जो मेन मोटो है, मौजू आप बोल सकते हैं, किस टॉपिक के ऊपर ये नज़्म लिखा गया है, तो वक्त के ऊपर लिखा गया है। मतलब Kheti नाम के इस नज़्म का जो मौजू है वो है वक्त।
इस नज़्म के ज़रिए amiq hanfi ये बताना चाह रहे हैं और इस पूरे नज़्म में ये बताने की कोशिश किए हैं कि जिस तरह हम सभी इंसान फसल की खेती करते हैं, किस चीज़ की खेती करते हैं? फसल की खेती करते हैं। फसल को इंसान बोता है, उसको उगाता है, पालता है, देखभाल करता है, अच्छे तरीके से उसमें पानी वगैरह डालकर फसल को तैयार करता है, पालता है और जब फसल तैयार हो जाता है तो लास्ट में इंसान उसको काट लेता है। बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर बताने की कोशिश की गई है कि बिल्कुल उसी तरह हम सभी इंसान भी वक्त की खेती हैं, वक्त के फसल है। वक्त भी हम सभी लोगों को बोता है, उगाता है, पालता है। वक्त बोता है, उगाता है, पालता है और बढ़ने के मौके भी देता है हमें वक्त। उसी तरह वक्त भी हम सभी इंसान को क्या करता है? बोता है, यानी कि हम लोग पैदा होते हैं, उगाता है, बढ़ते हैं हम लोग, पालता है, यानी कि हम अपनी ज़िंदगी में जो चाहे कर सकते हैं, अपने शौक़ को पूरा करते हैं, किसी से दुखी होते हैं, किसी से खुश हो जाते हैं, लाइफ में जो चाहे कर सकते हैं और बढ़ने के मौके भी हमें देता है वक्त। सबको ज़रे बनाने की इजाज़त मरहमत करता है और नाचने देता है बाद सुख के मौज़ों के साथ। हम धीरे धीरे बड़े होते हैं, बड़े हो जाने के बाद हम जो भी लक्ष्य अचीव करना चाहते हैं करते हैं। कुछ मिलता है तो खुश हो जाते हैं, कुछ नहीं मिलता है तो दुखी महसूस करते हैं। नाचने देता है बाद सुख के मौज़ों के साथ, झूमने देता है सूरज की किरण की हमदमी के साथ। मतलब हम अपने लाइफ में जो चाहे कर सकते हैं। वक्त हमें पालने का पालता है, यानी कि हम जो चाहे कर सकते हैं, अपने लाइफ में पालने का मौका भी देता है वक्त। वक्त हम सभी इंसान को पालता है और चांदनी पीकर हम चांदनी पीकर हमें बदमस्त होता, पाके खुश होता है वक्त। और जिस तरह इंसान जब फसल की खेती करता है, उसको बोता है, पालता है और अच्छे तरीके से उसकी देखभाल करता है, पानी वगैरह डालकर फसल को तैयार करता है और जब फसल तैयार हो जाता है तो इंसान खुश होता है कि चलो अब फसल काटने लायक हो गया है। बिल्कुल उसी उसी तरह वक्त भी जो है ना, जब हम लोग तैयार हो जाता है, यानी कि अपने लाइफ में अपने लाइफ को पूरी तरह जी लेते हैं, अपने लाइफ में जो करना रहता है हर चीज़, मतलब हम लोग की उम्र हो जाती है, तो वक्त भी जो है ना हम लोगों को पाकर खुश होता है कि देखो अब इसका वक्त हो गया है, अब इसका मौत तो निश्चित है, अब ये मरने वाला है। तो उस वक्त जो है ना वक्त भी क्या होता है, खुश होता है कि अब इसकी मौत निश्चित है। जिस तरह हम लोग फसल की खेती करते हैं और फसल तैयार हो जाता है कटने के लिए, तो हम लोग खुश होते हैं ना कि चलो अब फसल काट काट लिया जाएगा, अब हम लोग फसल काट लेंगे, फसल तैयार हो चुका है, खुश होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल उसी तरह वक्त भी हम लोगों को देखकर खुश होता है कि चलो अब इसका भी वक्त हो गया है, अब इसको भी अब काट लिया जाएगा। हम अगर अंजाम कार काट लेता है हमें, हम भला आखिर उसके लुक में, हम भला आखिर उसकी फसल। हाँ, हमें सब कुछ करने के मौका देता है वक्त। हम ज़िंदगी में जो चाहे कर सकते हैं, ज़िंदगी में खुलकर जियो, खुलकर हंसो, खुलकर रो, जो करना है करो, लेकिन लास्ट में जब हमारी उम्र हो जाती है तो फसल की तरह वक्त भी हमें काट लेता है, हम भला आखिर उसके लुकमे बन जाते हैं। मतलब आखिर में हम वक्त की लुकमे बन जाते हैं, हम उसकी फसल बन जाते हैं और लास्ट में वक्त हम सभी इंसान को फसल की तरह काट लेता है। तो देखिए कितना मतलब यूनिक बात बताए हैं इस नज़्म के ज़रिए। ये छोटा नज़्म है, बस इतना ही ख़त्म, इतना ही नज़्म है, लेकिन इस छोटे से नज़्म के ज़रिए कितनी बड़ी बात बता दिए हैं amiq hanfi. सोचिए, यही होता है नज़्म निगार की पहचान। नज़्म निगार के अंदर ये क्वालिटी होनी चाहिए, विशेषता होनी चाहिए कि वो किसी भी टॉपिक के ऊपर अगर नज़्म लिख रहा है ना तो उसमें यूनिक बात ढूंढे कि क्या चीज़ इसमें क्या यूनिक हो सकता है। और वही जो है ना खेती में amiq hanfi ये यूनिक बात देखें कि जिस तरह खेती हम सभी इंसान करते हैं, फसल को बोते उगाते काट लेते हैं लास्ट में, बिल्कुल उसी तरह वक्त भी हम सभी इंसान की खेती करता है, वो भी हम लोग को बोता है, पालता है, उगाता है, ठीक है, और लास्ट में फसल की तरह हम सभी लोग को काट लेता है, हम सभी उसके लुकमे बन जाते हैं। खुश होता है जब हम लोग हम लोग की उम्र होती है ना, बूढ़े होते हैं, तो वक्त भी खुश होता है कि अब इसकी मौत होगी, ठीक है ना। तो वही बात है, या ध्यान में रखिएगा कि खेती भले ही इस नज़्म का टाइटल है, लेकिन इसका मौजू क्या है, टॉपिक क्या है, किस चीज़ के ऊपर ये लिखा गया है, इस नज़्म का मरकज़ी किरदार कौन है, मेन कैरेक्टर जिस पर ये नज़्म लिखा गया है, तो वो है वक्त, ठीक है ना, वक्त पर ये नज़्म लिखा गया है। चलिए, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बस इतना ही था, ज़्यादा लंबा वीडियो भी नहीं हुआ और बहुत ही शॉर्टकट में हम हर एक चीज़ को समझ गए। I hope आप लोगों को हर एक एक पॉइंट समझ में आया होगा। अगर समझ में आए तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ हर एक एक पॉइंट समझ में आया है, और वीडियो को शेयर कर दे, अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो लाइक ज़रूर करें। जो कुछ भी मैं अगर आप लोग को समझाती हूँ समझ में आता है तो तुरंत लाइक करके शेयर कर दिया करें, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोग लाइक शेयर वगैरह कर दिए होंगे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर, करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।